नमस्कार, News World India आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं सोनाली ठाकुर। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। मुख्यमंत्री yogi adityanath गोरखपुर के चार दिवसीय दौरे पर हैं। इस दिनों बता दें कि आज मुख्यमंत्री yogi adityanath ने चौथे दिन गोरखनाथ मंदिर और गौशाला भ्रमण के बाद गोरखनाथ मंदिर परिसर के स्मृति भवन में जनता दरबार लगाया, जिसमें प्रदेश के विभिन्न जिलों से आज लगभग तीन सौ फरियादी अपनी समस्याओं को लेकर पहुंचे। इस दौरान मुख्यमंत्री yogi adityanath ने एक एक करके सभी फरियादियों की बात सुनी और साथ ही संबंधित अधिकारियों को मामले का जल्द से जल्द निस्तारण करने के दिशा निर्देश दिए हैं। इस दौरान ए डी जी जोन, साथ ही बता दें कि आई जी, एस एस पी, जिलाधिकारी, मुख्यमंत्री के दिवस अधिकारी भी मौजूद रहे हैं। तेरह मार्च से धामी सरकार के बजट सत्र की शुरुआत गैरसैंण में हो रही है और जिसको लेकर विपक्ष के द्वारा ग्रामीण बता दें कि ग्रीष्मकालीन राजधानी गैरसैंण पर सरकार की अनदेखी का आरोप लगाया जा रहा है, जिस पर बी जे पी प्रदेश प्रवक्ता बता दें कि विनोद सुनियाल ने प्रतिक्रिया देते हुए बताया है कि ग्रीष्मकालीन राजधानी भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने ही घोषित की है और उसी के अनुसार वहां पर समग्र विकास का ढांचा तैयार किया जा रहा है। मुख्यमंत्री धामी लगातार पर्वतीय क्षेत्र का विकास के लिए प्रयासरत है और साथ ही ग्रीष्मकालीन समय में होने वाले सभी विधानसभा क्षेत्रों को गैरसैंण की गैरसैंण में कराने की योजना तैयार की जा रही है। बात बता दें कि कांग्रेस की की जाए तो कांग्रेस ने अपने दस वर्ष के कार्यकाल में कभी भी गैरसैंण और साथ ही पर्वतीय क्षेत्र के विकास के लिए कोई भी कार्य नहीं किया है। वे सिर्फ खनन माफिया और साथ ही शराब माफियाओं को बढ़ावा देने का काम करती रही है।
अब पूरे प्रयास किए जा रहे हैं कि गैरसैंण को किस तरह से जो अवधि छह माह या अथवा जितनी भी अवधि है उस माह में वहां राजधानी रहे, इसके लिए किस तरह से वहां का ढांचागत विकास हो, इसके लिए पूरी योजनाएं तैयार की जा रही हैं। पूरे प्रयास के साथ समग्र विकास किया जा रहा है। राज्य पर्वतीय अवधारणा पर बना है। निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी इसके लिए कृत संकल्प है।
वहीं महोबा में एक तालाब में एक अंधेर व्यक्ति का बता दें कि शव बरामद किया गया है, जिसके बाद से इलाके में हड़कंप सा मच गया। मृतक अपने दोस्त के साथ होली पार्टी मनाने के बाद से घर निकल रहा था। व्यक्ति की मौत हो जाने से उसके परिवारों में कोहराम सा मचा हुआ है। वहीं परिवार की हत्या की आशंका जताते हुए पुलिस को सूचना दी गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को बता दें कि पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और अंधेड़ की संदिग्ध मौत को लेकर पुलिस हर पहलू पर जांच कर रही है। और साथ ही ये घटना जनपद के कबरई थाना कस्बा क्षेत्र के राजेंद्र नगर से जुड़ा हुआ है।
सर, एक पेशेंट को मृत घोषित किया है, क्या ये?
डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल महोबा में कबरई से पुलिस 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 द्वारा एक पेशेंट लाया गया था जो कि ड्राउनिंग का केस था और जिसका एग्जामिन करने पर देखा प्यूपिल डायलेट हो गया था, हार्ट रेट नहीं आ रहा था। बॉडी को मृत घोषित करके बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए मॉर्चरी पर रखा दिया।
सर, परिजनों द्वारा कोई कारण बताया गया है?
बोल रहे हैं हत्या का आरोप लगाया जा रहा है।
क्या हो गया, क्या मामला है?
पता नहीं, हम हमें तो पता नहीं है। अब हमें फ़ोन आया कि पिताजी की तबीयत ख़राब है, अस्पताल आ जाओ, तो हमें इमरजेंसी महोबा में आए। अब पता नहीं इन्हें कोई मार के अब यहाँ आए तो इन्हें पता चला कि मृत घोषित कर दिया इन्हें।
महोबा में होली के पर्व पर एक पति की क्रूरता सामने आई है। बता दें कि रंगों के इस खुशियों वाले दिन शराबी पति ने अपनी ही पत्नी पर चाकू से प्रहार कर दिया और साथ ही बता दें कि उसके गर्दन को काट दिया गया है। महिला को उसका देवर इलाज के लिए महोबा जिला अस्पताल लेकर पहुंचे, जहां पर उसकी हालत काफी गंभीर बताई जा रही है, जबकि आरोपी पति मौके से फरार बताया जा रहा है। आपको बता दें ये पूरा मामला महोबी शहर कोतवाली क्षेत्र के बता दें कि इमली बरा मोहल्ले का है, जहां पर रहने वाला पुष्पेंद्र शराब के नशे में घर में विवाद करता था और इसी को लेकर उसकी पत्नी कुंवर के साथ पिछले एक सप्ताह से आपसी मनमुटाव और विवाद चल रहा था।
क्या घटना हो गई?
ये घटना पता नहीं, दारू पी रहे ये सुबह से लड़ते लड़ते हो गए। अभी हम काम पे निकल गए तो फोन आया हमारे पास, इन्हें चाकू मार दी, भगते चले आए। जब घर आए तो देखा तो कटाई थी गर्दन काफ़ी। फिर तो रिक्शा वाले को बुलाया, तुरंत धर के लेते आए यहाँ पे।
कौन है जिनको चाकू लगी?
ये मेरी भाभी हैं बड़ी।
कुछ मामला है सर।
अभी यहाँ जिला अस्पताल महोबा की इमरजेंसी में एक महिला को लाया गया और काफ़ी गंभीर हालत में लाया गया। एक किसी धारदार हथियार से चोट का एक मामला है और अभी यहाँ पे उपचार किया जा रहा है। स्थिति अभी स्थिर बनी हुई।
वहीं महोबा में प्रेम प्रसंग के चलते एक युवक ने बता दें कि जहरीले पदार्थ का सेवन कर लिया है, जिसके बाद से उसकी हालत बेहद नाजुक बनी हुई है। डॉक्टर द्वारा उसे इलाज के लिए जिला अस्पताल झांसी मेडिकल के लिए रेफर किया गया है। बताया जाता है कि बीते दिनों प्रेमिका के जहर खाने से हुई मौत के बाद से युवक सदमे में था और आज उसने भी आत्महत्या करने की कोशिश कर डाली। प्रेमी प्रेमिका दोनों अलग अलग संप्रदाय से बताए जा रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि पनवाड़ी थाना क्षेत्र के कस्बा अंतर्गत डाक बंगला इलाके में रहने वाले मुमताज के उन्नीस वर्षीय बेटे इरफान ने घर में ही जहरीला पदार्थ खा लिया। परिवार के लोग हालत बिगड़ता हुआ देख इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पनवाड़ी लेकर पहुंचे, जहां पर गंभीर हालत देखते हुए डॉक्टर ने उसे जिला अस्पताल रेफर कर दिया। तो वहीं जिला अस्पताल में भी प्राथमिक उपचार के बाद हालत काफी सुधार होता नहीं दिख रहा है। डॉक्टर ने उसे झांसी मेडिकल के लिए रेफर कर दिया है।
है आपका क्या खा लिया, क्या वजह है?
ये मेरा बनेज है और परसों के दिन एक लड़की थी, हमारी बगल की लड़की थी वो, और ये उसने सल्फास की गोली खाई है और उसी के चक्कर में इसने भी गोली डाई खाई है। कह रहा था वो मर गई मुझे भी मरना है। और वो सुंगरा की लड़की है जो उसकी सहेली थी, उसने कहा, उसने फ़ोन लगा के कहा इरफान से कि वो लड़की ख़त्म हो गई, तो इसको मौका जैसे ही मिला।
एक युवक को रेफर किया गया है, क्या ये मामला?
जी, अभी जिला अस्पताल महोबा की इमरजेंसी में एक पेशेंट आया था जो कि सस्पेक्टेड पॉइजनिंग का केस है। उसके घर वाले बता नहीं पा रहे हैं कि किस चीज़ का केस है, बट उसका हम ट्रीटमेंट दे रहे हैं। उसकी हालत में ज़्यादा सुधार ना होने के कारण उसको हम हायर सेंटर रेफर कर रहे हैं।
वहीं ललितपुर में बेतवा नदी में डूबने से दो युवक लापता बताए जा रहे हैं। सुबह एक युवक का शव बरामद किया गया है। आपको बता दें कि आधा दर्जन से अधिक युवकों को टोली ललितपुर से राजघाट और साथ ही चंदेरी मध्य प्रदेश घूमने के लिए अपनी मोटरसाइकिल से निकले थे और रास्ते में पड़ने वाली राजघाट डैम की नदी बेतवा पर मध्य प्रदेश की ओर से सभी लोग रुक गए और इसके बाद से प्रशांत सोनी जिसकी उम्र बत्तीस वर्ष बताई जा रही है, साथ ही किशोरी सोनी जिसकी उम्र लगभग अड़तालीस वर्ष बताई जा रही है, दोनों वहीं डैम पर रुकने का निर्णय लिया और बाकी दोस्त चंदेरी घूमने के लिए निकल गए। फिलहाल एक और युवक की तलाश लगातार जारी है। बदायूं में उसावा थाना क्षेत्र में दो किन्नरों ने मिलकर एक व्यक्ति का जबरन लिंग परिवर्तन करा लिया। लिंग परिवर्तन कराकर दोनों आरोपी मौके से फरार हो गए हैं। जब इसकी सूचना किन्नरों के गुरु चांदनी चौहान को मिली तो जिसने बाद में वो मौके पर पहुंच गई और इस दौरान पीड़ित को इलाज के लिए भर्ती कराया अस्पताल में और साथ ही न्याय दिलाने के लिए थाने में भी तहरीर दिलवाई। वहीं पुलिस ने अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की है। वहीं बता दें कि पीड़ित ने बताया है कि उसको बेहोशी का इंजेक्शन देकर उसका लिंग परिवर्तन कराया गया है। पीड़ित ने बताया है कि किन्नरों के गुरु चांदनी को इस बात की भनक भी नहीं थी। पीड़ित ने बताया है कि वे किन्नर सोनम और मुस्कान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करना चाहती है। देखते बता दें कि देखते हैं कि अब पुलिस पीड़ित को कब तक न्याय दिला पाती है या फिर पीड़ित सिर्फ दर दर भटकता ही रहेगा।
माधुरी है।
माधुरी जी, क्या समस्या आपकी है?
मेरा लिंग परिवर्तन करा दिया मुस्कान ने और सोनम ने, दोनों ने बगैर मर्जी से।
अच्छा, आपकी मर्जी से किया या बगैर मर्जी से? किस तरह से
बहुत ज़बरदस्ती करी थी नशा करके।
नशा कर दिया तो लिंग परिवर्तन करा दिया आपका।
और क्या। हाँ, करवा दिया दोनों ने करवा।
कितने दिन हो गए हैं?
पाँच दिन हो गए।
पाँच दिन से आप कहाँ रह रही हैं? यहीं पड़ी हुई हैं?
यहाँ यहीं पड़ी थी कमरे में, आ ताला लगा के भाग गई दोनों
भाग गई तो मुस्कान, और मुस्कान है कहाँ अभी?
पता नहीं उसकी।
भाग गई।
हाँ, सुबह से भाग गई है।
वहीं झांसी में देर रात अंधेरे में एक बदमाश ने बता दें कि घर को निशाना बनाया है और साथ ही परिजनों को असलहे के दम पर बता दें कि डकैती की घटना को अंजाम दिया। साथ ही बता दें कि घटना में लाखों का आभूषण और लाखों की नकदी लेकर बदमाश फरार हो गया है। पीड़ित द्वारा घटना की सूचना पुलिस को दी गई। मौके पर पहुंचे पुलिस ने मामले की जांच में जुटी हुई है। ऋषिकेश के शिवपुरी में नमामि गंगे घाट पर दो व्यक्तियों की डूबने की सूचना मिली, जिसके बाद से लक्ष्मण झूला थाना क्षेत्र में पटना वाटरफॉल में भी एक व्यक्ति की डूबने की सूचना मिली और इस दौरान सूचना मिलते ही मौके पर एस डी आर एफ की टीम दोनों घटनास्थल पर रवाना हो गई है। लगातार युवक की तलाश दोनों जगहों पर जारी है। उत्तरकाशी के भटवाड़ी ब्लॉक में बगेली गांव के लोगों ने काफ़ी मुश्किल हालातों से गांव की विकास के लिए काफ़ी प्रयास और काफ़ी मेहनत की है। गांव के प्रधान प्रवीण का कहना है कि हमारे गांव के लोगों ने काफ़ी मुश्किल ज़िंदगी देखी है। अब मेरे और मेरे ग्राम सभा की सभी लोगों ने अपनी प्रयास और पूर्व विधायक गोपाल रावत ने हमारे गाँव तक मोटर मार्ग का कार्य शुरू करवाया है और कार्य अभी भी चल रहा है, जिससे कि हमारे गाँव मोटर मार्ग के जुड़ गया है और साथ ही अब यहाँ के स्थानीय लोग होम स्टे के माध्यम से अपना गुजारा चला पा रहे हैं। यहाँ से गिडा गिडारा बुगियान के लिए अब दर दर बता दें कि दूर दूर से लोग आ रहे हैं और साथ ही होम स्टे का भी लुत्फ उठा रहे हैं। यहाँ के स्थानीय लोगों के पास अब अपने ही गांव में एक छोटा सा रोजगार तैयार हो रहा है। जो यात्री बगाली गांव में आते हैं और होम स्टे में रुकते हैं, यहाँ की खूबसूरतियों को देखते हैं। अब उनका कहना है कि यहाँ के प्रशासन और सरकार यहाँ पर जो देखते दिखते हैं वो दिक्कत नेटवर्क की है, क्योंकि यहाँ पर नेटवर्क नहीं आ रही है, जिसकी वजह से लोग काफ़ी परेशान हो रहे हैं और साथ ही जो होम स्टे में रुक भी रहे हैं, जो पर्यटक या यात्री आते हैं, वो भी काफ़ी परेशान हो रहे हैं।
दिल्ली में घूमने आए, कैसा लग रहा है आपको यहाँ?
ऑसम एक्सपीरियंस यार। अभी तक इस वैली में इंटर करते ही यार जो खूबसूरती से स्वागत हुआ ना, मतलब एक्चुअली हमारा तो शौक ही है यार रिमोट एरिया में जाना, हम क्राउड वाली जगहों से दूर ही रहते हैं, तो इस, इसके बारे में क्या ही बोले यार, स्पीचलेस हूँ। और ख़ासकर आशु भाई का जो यहाँ पर होम स्टे जो इन्होंने इस्टेब्लिश किया है।
गांव में खड़ी हुई हूँ इस समय और मेरे पीछे देख सकते हैं आप ये मंदिर है जो कि डेढ़ सौ साल पुराना है और इतना सुंदर अभी भी मतलब एस्टेब्लिश्ड, एकदम ऐसा लग रहा है कि बहुत न्यूली बिल्ट है, बट ये बहुत पुराना है और दो सौ साल पुराने तो ये पेड़ जो आप देख रहे हैं मेरे पीछे। उसके अलावा बघेली गांव में इतने अच्छे लोग हैं और इतना अच्छा ये मठ स्टे बनाया है आशु भैया ने, जिसकी तो मतलब तारीफ़ के लिए मेरे पास वर्ड्स ही नहीं।
वहीं पौड़ी में बीते देर रात बता दें कि बस अड्डे के पास नगर पालिका कॉम्प्लेक्स में दो दुकानों में अचानक आग लग गई। वहीं स्थानीय राहगीरों के दुकान में आग लगने की सूचना दमकल विभाग को दी, जिस पर मौके पर पहुंची फायर सर्विस टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर किसी तरीके से काबू पाया। दोनों दुकानों में आग किन कारणों से लगी है इसका पता अब तक नहीं चल पाया है। वहीं दुकानों में आग लगने की घटना से दुकानों को काफी नुकसान हुआ है, जिसका आकलन अभी तक नहीं किया गया है।
की साख की नगर निगम की बिल्डिंग है, तो हमारी गाड़ियां जवान और स्वयं मैं हम लोग तुरंत घटनास्थल में पहुंचे हैं और त्वरित कार्रवाई करते हुए, जैसा कि आपको भी पता है यहाँ पर पब्लिक भी मौजूद है और हमने इसको <clears throat> अर्लीली मतलब बहुत ही जल्दी इसको हमने बुझाया है। हमारे दो वाहन यहाँ पर आए हैं तो हमने आप कंट्रोल कर दिया और बाकी बिल्डिंग को अगल बगल की दुकानों को <clears throat> आग से जलने से बचा दिया है।
मंगलौर में कार और मोटरसाइकिल में भिड़ंत हुई है, जिसमें बाइक सवार दो युवक की मौत हो गई है और साथ ही गुस्साए ग्रामीणों ने मंगलौर देवबंद मार्ग पर जाम लगाकर जमकर हंगामा काटा है। वहीं मौके पर पहुंचे सी ओ मंगलौर ने ग्रामीणों को समझा बुझाकर जाम खुलवाया। वहीं पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी गैरसैंण में महिला सशक्ति बता दें कि महिला शक्ति संचालन समिति के तत्वाधान में आयोजित समारोह में विभिन्न गांवों में आई महिला मंगल दलों की कलाकारों ने बता दें कि बे बेहुरंगी और छटा बिखेरते हुए महिला शक्ति का परिचय दिया है और साथ ही प्रस्तुति भी की है, जिसमें उन्होंने अपनी संस्कृति से जुड़े झूमेलों, लोकगीत, कला और साथ ही नाटकों को मंच पर प्रदर्शित किया है। और इस दौरान महिलाओं में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के आयोजन पर जागरूकता और साथ ही खासा उत्साह भी देखने को मिला।
से महिला अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। और जैसा कि आज यहाँ गैरसैंण में महिला दिवस मनाया गया नगर पंचायत क्षेत्र में, जो कि हम संचालन समिति जो हमारी है पंद्रह सदस्यों की, उन्होंने बहुत अच्छा कार्यक्रम यहाँ पर रखा और हमें लगता नहीं था कि इतना अच्छा आयोजन हो पाएगा। हम एक तरफ से घबरा रहे थे, लेकिन आयोजन बहुत अच्छा हुआ। और जैसा कि नगर पंचायत क्षेत्र की महिला मंगल दल जितनी भी है, उन्होंने अपने यहाँ पर लोक अपने लोक नृत्य और जो भी अपने संस्कृति पर जो भी कार्यक्रम दिखाए, प्रस्तुति की, उसका बहुत अच्छा आयोजन रहा और उनकी तरफ से भी हमें बहुत अच्छा रिस्पांस मिला। उन्होंने संस्कृत अपनी संस्कृति पर, अपनी धरोहरों पर बहुत अच्छे अच्छे कार्यक्रम यहाँ पर प्रस्तुत किए। और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर गैरसैंण जो क्षेत्र है, पहले इतना था नहीं, लेकिन आज जो हमने शुरुआत करी है, अब देखते हैं शुरुआत कहाँ तक पहुँच।
काशीपुर में ग्रामीणों में आक्रोश देखने को मिल रहा है। दरअसल दो पक्षों में आपसी झड़प के बाद से दर्जनों लोग घायल हो गए हैं। उसमें से चौबीस वर्षीय युवक भी था जिसका नाम नरेश बताया जा रहा है। गंभीर रूप से घायल जाने के बाद बता दें कि मुरादाबाद हायर सेंटर उसे रेफर किया गया और साथ ही जिसके बाद उसकी मौत हो गई है और मृतक के शव को मुरादाबाद के काशीपुर लाया गया है। मृतक के परिजन शव को पोस्टमार्टम के लिए ले जाने से इनकार करते नजर आए, जिसके बाद से मौके पर पुलिस ने सूझबूझ दिखाते हुए युवक के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा है। अब खड़गपुर के क्षेत्रवासी पुलिस प्रशासन के खिलाफ प्रदर्शन करते हुए रास्ता जाम कर खड़गपुर के तिराहे पर पुलिस के खिलाफ जमकर नारेबाजी कर रहे हैं। चलिए फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। News World India पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। नमस्कार।